Hello student, welcome once again. प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 4.3 का। यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिया हुआ है, ग्राफ में एक इक्वेशन का लाइन बनाया गया है और इक्वेशन के ना आपको तीन पॉइंट दिए गए हैं। जैसे देखो क्वेश्चन नंबर 1 में, क्वेश्चन नंबर 4 में हम लोग क्या करते थे, एक इक्वेशन रहता था हमारे पास, उसके अपन दो पॉइंट्स फाइंड करते थे। जैसे एक्स की दो वैल्यू निकालते थे और वाई की दो वैल्यू निकाल लेते थे। उसके बाद फिर हम लोग उसको ग्राफ में से डिनोट करते थे। मैंने वहाँ पर भी आपको बताया था कि आप एक्स और वाई की कई सारे वैल्यूज़ निकाल सकते हो, लेकिन दो से ही काम चल जा रहा है, इसीलिए हम लोग ज़्यादा नहीं निकालते थे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि दोनों ग्राफ में ना आपको तीन तीन पॉइंट दिए गए हैं। जैसे एक्स और वाई की एक वैल्यू यहाँ पर है, एक वैल्यू यहाँ पर है और एक वैल्यू यहाँ पर है। यहाँ पर हमने को यहाँ पर इक्वेशन भी दे दिया गया है और यहाँ पर वैल्यू भी दे दिया गया है। अब करना क्या है यहाँ पर ये समझो कि ये जो हमारे पास वैल्यू दिया हुआ है ना एक्स और वाई का, और यहाँ पर जो इस तरीके से लाइन बना है, तो अपने को ये चेक करना है कि यहाँ जो चार इक्वेशन दिए हुए हैं ना, इनमें से कौन सा इक्वेशन के लिए ये लाइन बनेगा। अब ये कैसे पता चल सकता है, तो इसका सिंपल सा तरीका यही है कि ये जो तीनों पॉइंट हैं ये किस इक्वेशन में सेटिस्फाई कर रहे हैं। सेटिस्फाई मतलब कि अगर हम लोग इक्वेशन में वैल्यूज़ को पुट करते हैं तो हमारा जो इक्वेशन है वो पूरा का पूरा काम कर रहा है, वर्क कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, तो वहाँ पर ये हमारा क्या बन जाएगा, उसका इक्वेशन बन जाएगा। यानी कि ये वाली जो लाइन होगी वो उस इक्वेशन के लिए रहेगी। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं पहला वाला आपको समझाता हूँ। यहाँ पर y इक्वल टू एक्स लिखा हुआ है ना, तो y और x दोनों आपस में इक्वल हैं, तो ये जीरो जीरो तो इसके लिए हो जाएगा, यानी जीरो इक्वल टू जीरो ये वाला तो हो जाएगा, लेकिन केवल एक ही नहीं लेना है ना, अपने को तीनों पॉइंट देखने हैं। तो माइनस वन और ये वन है, x का वैल्यू हम लोग जानते हैं पहला वाला x का रहता है और बाद वाला y का रहता है। तो x का यहाँ पर माइनस वन दिया हुआ है और y का यहाँ पर प्लस वन दिया हुआ है, तो y की जगह मैं प्लस वन लिखूंगा तो वो इक्वल होगा क्या माइनस वन के? देखो प्लस वन और माइनस वन आपस में इक्वल नहीं होगा, जीरो जीरो आपस में इक्वल है, लेकिन प्लस वन और माइनस वन दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो वो इक्वल नहीं होगा। तो इसके लिए तो यानी ये जो पॉइंट है इसके लिए तो ये सेटिस्फाई कर रहा था, लेकिन सेकेंड वाले इस पॉइंट को मैंने लिया तो यहाँ पर ये सेटिस्फाई ही नहीं कर रहा है। तो भले दो में अगर सेटिस्फाई कर भी देगा, लेकिन अगर एक में भी सेटिस्फाई नहीं करेगा ना तो फिर वो गलत हो जाएगा, यानी कि वो जो हमारा इक्वेशन है ये इस लाइन के लिए नहीं है। एक लाइन में बात जीरो जीरो के लिए तो हो रहा था, लेकिन इस वाले पॉइंट के लिए नहीं हुआ, तो ये हमारा नहीं बनेगा। अगर इस वाले पॉइंट के लिए भी हो जाता, जीरो जीरो के लिए भी हो जाता और इस वाले पॉइंट के लिए नहीं होता तो भी वो नहीं कहलाएगा, तीनों के लिए सेटिस्फाई करना पड़ेगा। तो पहला वाला तो हमारा नहीं सेटिस्फाई कर रहा है, दूसरे वाले को चेक कर लो, जो चेक यहाँ पर हो जा रहा है डायरेक्ट हो जा रहा है तो डायरेक्ट कर लो, इसमें आपको कुछ सॉल्व वगैरह नहीं करना है। अगर डायरेक्ट नहीं होता है तो फिर आप कॉपी में थोड़ा सा सॉल्व कर सकते हो रफली वर्क करके। देखो जैसे दूसरा वाला अगर मैं इक्वेशन लूँ x plus y equal to zero, तो मैं स्टार्टिंग करता हूँ ना यहाँ पर से, पहले इसका ले लेता हूँ, जीरो जीरो को नहीं लेंगे हम ऊपर से लेके आएंगे, यहाँ से इसको लूँगा पहले, फिर इसको लूँगा और फिर इस पॉइंट को चेक करूँगा। तो x plus y equal to zero है, x जगह पर अगर मैं माइनस वन रखता हूँ, ठीक है, माइनस वन रख लिया मैंने, फिर प्लस वाई है तो y की जगह पर प्लस वन रखना है तो माइनस वन, फिर प्लस वन हो गया, इक्वल की उस साइड में जीरो है तो जीरो लिख लेता हूँ। तो ये हो जाएगा मेरा माइनस वन और प्लस वन कितना हो जाएगा, आपस में जीरो हो जाएगा, क्योंकि माइनस और प्लस माइनस होता है, वन में से वन माइनस होगा तो जीरो आ जाएगा, तो जीरो इक्वल टू जीरो आ गया पहले वाले के लिए, ठीक है। यानी ये वाला जो था इसमें ये सेटिस्फाई कर रहा है। जब हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं ना तो हमारा answer zero equal to zero आ जा रहा है, यानी कि पूरा पूरा सॉल्व हो जा रहा है। इसको दूसरे तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हो। दूसरा तरीका क्या है हमारा, यहाँ पर आप एक्स जगह पर इसको माइनस वन कर दो और प्लस में y के जगह पर वन कर दो, इक्वल की उस साइड में जीरो है। अब आप ये जो प्लस वाला वन है इसको इधर ट्रांसफर कर दो तो माइनस वन इक्वल की साइड में ये प्लस वाला वन जाएगा तो इधर भी आकर के माइनस वन बन जाएगा, तो इधर भी माइनस वन आ रहा है, इधर भी माइनस वन आ रहा है, जीरो जीरो भी आ रहा है तो वो भी चलेगा। अगर माइनस वन और माइनस वन लिखते हो तो ये भी चलेगा। कई सारे तरीके होते हैं मैथ को सॉल्व करने का, ठीक है। यानी कि ये वाला जो हमारा इक्वेशन है ना, ये माइनस वन और प्लस वन के लिए है, तो ये वाला हमारा पॉइंट तो वर्क करेगा। दूसरा वाला पॉइंट जीरो जीरो ले लो, तो यहाँ पर अगर मैं जीरो लिखता हूँ और यहाँ पर जीरो लिखता हूँ तो डायरेक्ट दिमाग में ही सॉल्व करो, ये zero plus zero equal to zero हो जाएगा, तो जीरो इक्वल टू जीरो आ गया हमारा, यानी इधर भी जीरो आ गया और इधर भी जीरो आ गया, तो यानी सेकेंड वाला भी जो पॉइंट है ना ये भी इस वाले इक्वेशन के लिए सेटिस्फाई कर रहा है। तो पहला और दूसरा तो सेटिस्फाई कर लिए, तीसरा वाला अगर करा तब तो ये फिर हमारा इक्वेशन इस लाइन के लिए रहेगा, अगर तीसरा वाला नहीं किया तो वो हमारा इक्वेशन इस लाइन के लिए नहीं बनेगा। तो तीसरा वाला हमारा जो पॉइंट है वो कितना है, वन और माइनस जीरो है, ठीक है। तो वन और माइनस जीरो है, यानी इसके जगह पर अपने को प्लस वन रखना है, एक्स की जगह पर प्लस वन रखना है और वाई के जगह पर पहले तो प्लस की साइन तो प्लस की साइन लगा लेता हूँ मैं, और फिर वाई की जगह पर अपन माइनस वन कर देते हैं, इक्वल के उस साइड में जीरो है। तो ये देखो ये सब काम आपको रफ में करना है या फिर अपने दिमाग में करना है। तो ये हो जाएगा मेरा one plus minus minus one equal to zero, one में से वन माइनस हो तो जीरो इक्वल टू जीरो आ गया मेरा आंसर। यानी कि ये जो हमारा इक्वेशन था ये इस वाले पॉइंट में भी इक्वल आ रहा था, इस वाले पॉइंट को जब हमने इसमें पुट किया तो भी हमारा इक्वल आंसर आया लेफ्ट साइड में और राइट साइड में, और ये वाले जब मैंने पॉइंट्स को इसमें पुट किया देखो यहाँ पर तो भी मेरा लेफ्ट और राइट में इक्वल आ रहा है, जीरो जीरो आ जा रहा है। इसका मतलब ये जो सेकेंड वाला हमारा इक्वेशन है ये तीनों पॉइंट्स को सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसका आंसर क्या हुआ कि ये जो हमारा लाइन है ना ये इस वाले इक्वेशन के लिए है। तो सेकंड आप इसको आंसर अगर आप आ, क्या बोल रहे हो, अगर एग्जाम में बनाना चाहो या फिर अगर फेयर में आप लिखना चाहो तो इस तरीके से लिख सकते हो कि x plus y equal to zero is the equation for given line graph. इस तरीके से आप अपने से स्टेटमेंट बना करके लिख सकते हो कि x plus y equal to जो जीरो है वो जो लाइन ग्राफ दिया हुआ है ना इसके लिए ये इक्वेशन है, ठीक है। फिर से समझा दे रहा हूँ कैसे लिखोगे स्टेटमेंट कि x plus y equal to zero is the equation for the line graph या फिर गिवन लाइन ग्राफ, ऐसे करके आप लिख देना। तो इसका जो आंसर होगा वो सेकंड वाला हो जाएगा, सिंपल। आगे का चेक करने का जरूरत ही नहीं है। अगर आपका यहाँ पर आंसर नहीं आता तब हम लोग आगे चेक करते, लेकिन अब यहीं पर आंसर आ गया तो चारों में से कोई एक ही ऑप्शन सही होना चाहिए, तो एक ऑप्शन हमारा सही हो गया, तो आगे का चेक करने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट नहीं करना अपना। चलो अब ये वाला में देख लेते हैं। यहाँ पर भी अपने को चार ऑप्शन दिए गए हैं और ये जो ग्राफ है ये बना करके दिया हुआ है। एक एक करके सभी में हम लोग पुट करेंगे। अब देखो यहाँ पर मैं बना रहा हूँ तो मुझे दिक्कत भी हो रहा है और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट भी हो रहा है, जल्दी जल्दी मैं कर नहीं पा रहा हूँ। तो चलो इसको जल्दी से ना हम लोग कॉपी में सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है। पॉइंट्स को लिख लेंगे, माइनस वन और थ्री है, जीरो और टू है, टू और जीरो, तीन पॉइंट है। तीनों पॉइंट को एक एक करके इसमें पुट करके अपन देखते हैं कि हमारा आंसर किस में आता है।
एक सेकेंड, तो देखो यहाँ पर अपने को तीन पॉइंट जो दिए हुए थे ना लाइन में बना करके, वो मैंने यहाँ पर उतार लिया है। माइनस वन थ्री है, जीरो टू है, टू जीरो है, ठीक है। और जो पहला वाला हमारा क्वेश्चन है, यानी जो पहला ऑप्शन हमें दिया हुआ है, वो दिया हुआ है इक्वेशन में y equal to x plus two. हम लोग को जानते हैं क्या है, सेकेंड वाला y का वैल्यू है, तो इसके जगह पर अपन थ्री रखेंगे और ये जो माइनस वन है उसको एक्स जगह पर रखेंगे। चलो पुट करके देख लेते हैं। इसके जगह पर मैं थ्री लिखता हूँ, इक्वल की उस साइड में यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक्स जगह पर माइनस वन करूँगा, तो माइनस वन प्लस टू हो गया। तो देखो यहाँ पर मेरा आंसर लग रहा है साफ साफ कि ये गलत हो जाएगा। ये मेरा प्लस टू है और ये माइनस वन है, तो टू में से वन माइनस होगा तो वन आ जाएगा। तो थ्री इक्वल टू वन आ रहा है, यानी कि ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है, तो ये हमारा सेटिस्फाई नहीं कर रहा। इक्वल हो जाता आपस में, अगर इधर भी थ्री और इधर भी थ्री आ जाता तब सेटिस्फाई करता। यानी कि जो पहला ऑप्शन है ये यहीं पर डायरेक्ट गलत हो गया, जब हमने पहला वाला वैल्यू को पुट किया उसी में वो गलत हो गया। तो पहला वाला को छोड़ दो, सेकेंड वाला जो ऑप्शन है उसमें चलो। सेकेंड में क्या दिया हुआ था हमें equation, y equal to x minus two दिया हुआ है, ठीक है। तो लिख लेते हैं y equal to x minus two है। तो पहले ही वाले को पहले पुट करेंगे, y की जगह में अपन थ्री कर देते हैं, इक्वल के उस साइड में x जगह पर माइनस वन और ये माइनस टू हो गया। तो थ्री इक्वल टू हो जाएगा मेरा माइनस टू और माइनस वन ऐड तो हो जाएंगे, दोनों माइनस में है तो टू और वन थ्री तो हो जाएगा, लेकिन बड़े नंबर माइनस की साइन है तो माइनस थ्री आएगा। तो देखो यहाँ पर हमारा प्लस थ्री और ये माइनस थ्री इक्वल है क्या, नहीं है। इसका मतलब कि सेकंड वाला भी हमारा वर्क नहीं कर रहा। तो यहाँ पर ये चीज़ भी ध्यान रखना कि हो सकता है आप, मैं जैसे पहला वाला ले रहा हूँ, आप पहला वाला नहीं लिए, एग्जाम में आप पीछे से ले लिए, तो इसको सॉल्व करोगे तो हो सकता है एक बार आ जाए, ये भी सॉल्व करोगे तो हो सकता है यहाँ पर वर्क कर जाए, दोनों साइड इक्वल आ जाए। लेकिन थर्ड वाला सॉल्व करोगे तो देखोगे कि अरे ये तो इक्वल नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब कि हमारा जो इक्वेशन है वो गलत है, यानी उस लाइन के लिए नहीं है। तीनों पॉइंट आने चाहिए इक्वल, ये ध्यान रखना। अगर यहाँ पर मेरा मान लो यहाँ पर ये पहला वाला अगर सही आ जाता ना, तो फिर मैं दूसरे को पॉइंट को रख के चेक करता और फिर ये तीसरे वाले को भी चेक करता, ऐसे एक एक करके हम लोग चेक करते हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर वन में किया था। लेकिन यहीं पर गलत हो गया तो आगे चेक करने की भी जरूरत नहीं है, खेल खत्म इसका। चलो जो थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है उसको चेक कर लेते हैं। थर्ड में अपने को कितना दिया हुआ था भैया, y equal to minus x plus two, कोई बात नहीं है, y equal to minus x plus two लिख लेते हैं। Y की जगह में अपन यही वाले स्टार्ट करेंगे, y की जगह में थ्री और x की जगह पर माइनस वन रखेंगे, ठीक है। तो y की जगह पर मैं थ्री लिख देता हूँ, x की जगह पर माइनस वन करना है और ये पहले से माइनस में है तो माइनस की साइन जो पहले वाली उसको लिख लो, फिर ब्रैकेट में आप इसको माइनस वन लिखो x की जगह पर इस तरीके से, और ये जो होगा प्लस टू उतर जाएगा, तो थ्री इक्वल टू हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस हो जाता है, ब्रैकेट हटेगा तो ये प्लस वन बन जाएगा, इक्वल टू साइड में टू हो गया, तो थ्री इक्वल टू टू और वन थ्री आ गया। तो पहला वाला के लिए तो सेटिस्फाई कर रहा है, यानी ये जो हमारा इक्वेशन है ना थर्ड वाला, वो पहले वाले पॉइंट के लिए सेटिस्फाई कर दिया। अब दूसरे वाले पॉइंट के लिए चेक करेंगे कि दूसरे, और ये सब काम आपको रफ में करना, फेयर में नहीं करना इस तरीके से ना, रफ में करना, फेयर में आपको डायरेक्ट आंसर लिखना है, ठीक है। तो ये हमारा पहला वाला पॉइंट सेटिस्फाई किया, दूसरा वाला चेक कर लेते हैं, इसी का जो सेकंड वाला है, ठीक है, इसी में मैं कर दिया तो इसी के नीचे, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ये दोनों तो गलत हो चुके हैं, इसको हम लोग को नहीं लेना है, ठीक है। दूसरा वाला जीरो और टू है, तो यहाँ पर अब अपन क्या करेंगे, एक्स की जगह पर जीरो और वाई की जगह पर टू रखेंगे, तो वाई की जगह पर मैं टू लिख देता हूँ डायरेक्ट, इक्वल टू साइड में हमारे पास माइनस एक्स है, तो ये हो जाएगा मेरा माइनस जीरो, ठीक है, और ये प्लस का टू, तो माइनस जीरो या रहे या फिर प्लस जीरो रहे, जीरो यानी कि जीरो, उसका खेल खत्म, उसको लिखने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर मेरा two equal to plus two आ गया, यानी कि सेकेंड वाला भी पॉइंट हमने रखा तो वो भी सेटिस्फाई कर रहा है, फर्स्ट वाले पॉइंट ने भी सेटिस्फाई कर लिया, सेकेंड वाले पॉइंट ने भी सेटिस्फाई कर लिया, यानी कि इक्वल आ गए दोनों साइड में, राइट साइड में भी और लेफ्ट साइड में भी।
थर्ड वाले पॉइंट को रख के देख लेते हैं। थर्ड वाला पॉइंट क्या है मेरे पास, टू और जीरो है, यानी y के जगह पर अपने को जीरो लिखना है और x की जगह पर टू लिखना है। तो y के जगह पर मैं पहले यहाँ पर जीरो लिख लेता हूँ, इक्वल का साइन लगाता हूँ, x की जगह पर अपने को कितना लेना है, टू लेना है, और यहाँ पर ध्यान दो कि पहले से माइनस की साइन है ना, तो माइनस की साइन लगाएंगे और x की जगह पर टू लिख देंगे, और फिर ये जो प्लस का टू है इसको उतार दो, प्लस का टू उतर गया, तो ये हो गया मेरा जीरो इक्वल की उस साइड में प्लस टू और माइनस टू क्या हो जाएगा, आपस में माइनस हो जाएगा, टू में से टू माइनस हो तो जीरो आ गया, तो यहाँ भी जीरो माइनस जीरो आ गया, यानी भी सेटिस्फाई कर रहा है तीनों, यानी कि जो पॉइंट है ना ये ये थर्ड वाले इक्वेशन के लिए सेटिस्फाई कर रहे हैं। इसका मतलब ये जो हमारा थर्ड वाला इक्वेशन है यही इक्वेशन इस लीनियर ग्राफ के लिए है, जो अपने को फोर पॉइंट सेवन में जो ग्राफ बना कर दिया हुआ ना, फिगर बना कर दिया हुआ है, उसके लिए जो सही ऑप्शन है वो y equal to minus x plus two है। तो इसका भी स्टेटमेंट आप जैसे मैंने फर्स्ट वाले क्वेश्चन के लिए बताया था, फर्स्ट वाले पार्ट के लिए बताया था फोर पॉइंट सिक्स के लिए, वैसे इसका भी स्टेटमेंट बना करके आप लिख देना कि y equal to minus x plus two is the equation for the given graph. इस टाइप से आप वहाँ पर लिख देना स्टेटमेंट, आपका जो आंसर है वो कंप्लीट हो जाएगा। I hope आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर फाइव में करना क्या था और कैसे लिखना है। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, यहाँ पर जो आगे क्वेश्चन है ना उनको मैं आपको इसी तरीके से समझा दूंगा सिंपल मेथड में। Thank you for watching.